बूर्णिंग स्टूडेंट्स वैलकम इन मैस क्लास आज हम मैथ में मैथ की बुकापीज नंबर 164 करेंगे 164 में हमारा सोलेड शेप पहले हमने प्लेन शेप की थी आज हम करेंगे सोलेड शेप शोलीड दिफन शेप साथ गीवन गलोग शोलीड शेप होतें वो अलग-अलग तरह कुझति हैं हम इन्हें को पनाय शेप समय इने रिकुनायज करते हैं आपको सबसे पहले हमारी हमारे एकुझी बॉड की यू अ क्यॉ और क्या है क्योद्ध देखो कैसा है ये बुक्स जैसा पार लम्बा है तो इसे हम क्या गए क्या को भूर्थ की ऐग्जांपल कौन ख़र यूद के घ्यामपल के एभारआश की अड्री को मिकद क सबीसे होती है और इसल्ब सरते हैं इससे क्यों को के बीन प्रिक को और टीपक और एजर यह हमारे किसके लांपल है क्यों बोड कि क्या थैसा लगता है पर इसमें देखो उसमें रैक्टेंगल की शेप में हमारे यह देखो सिंपल शेप 1234 साइट यह तो इसमें कितनी साइट साहने हैं हमारी काउंटर रख करें कि देखो 123456789 1011-12 सिमारे कितनी साइट से 12 साइट से यह लगता है और लंबा उत हुदो प्लेव क्या देख क्योग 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 क्य यह क्या हमारा स्पेर गोल स्पेर स्पेर की एक्जामपल क्या है हमारे पेर के एक्जामपल हमारे क्या है तो पुट बोल औरेंज टमेटो बैलोन ग्लोब और वोटर मैलर शारी गोल सरकल होते हैं ना गोल होते हैं यह गोल है पर इसको इसके अंदर हाथ वगेरा नहीं दे सकते हैं तो इसके तो वहारी है स्पेर की एक्जामपल किकेट बोल फुट बोल औरेंज टमेटो पैलोन प्लोब और फट मैलर ठीक है अब यह देखो यह कौन सी शेप है हमारे देखो इसलेंडर यह है स्लेंडर यह मैं शेप है स्लेंडर शेंडर मिस बेल लागा स्लेंडर की शेप के क्यों सी ग्जामपल हमारे इस पुट सारी ग्जामपल है ग्यास लेंडर पैंसील, कैंडल, कैंडल, कैंड, ग्लास, क्रियोंस, जार, थर्मस्लेक्स, क्यूब, ड्रम, कार्डन रोलर, स्टिरिंच इसके स्लेंडर, पैंसील, स्केंडल, ट्रैस्कें, ग्लास, क्रियोंस, जार, थर्मस्लेक्स, क्यूब, ड्रम, कार्डन रोलर, स्लेंडर, स्लेंडर अब अब हमारे ऐ, कैया है, कोक्षी, पैंड़ जैसे बड़े कैप होते है, उसकी तरह नीचे से कोल, श्लेंडर होता है, ऊपर से ओप से और नीचे से ईपूल होता है, तोकून से उप से औप से पर उसे निजे से गोल होता है चैप युँग यह फॉनिकल टैंट बनां होता है उपर से को न स्टैंट से भी सबना निकाल दिया है इसलिए का कैप होगी है हमारा FUNNEL FUNNEL में KEEP किसी पचीज को गोल अकार की KEEP होती है अगल विज़ डालनों हमें इसके लिए करेट की शेप में हमारी क्यास होते है KONNICLE SHAPE KONN जैसी आइस क्रीम कोन आइस क्रीम कोन होता है वो भी क्या है कोन की अकार का दिक नीचे से ग्राइंगल बन गया और उपर से ऐसे गोल होगा है तो हमारा क्या है पोन की शेप का तो हमारी सारी शेप कोन की हमारी सोलीर शेप